जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। Unique study with Ajay YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और टीचिंग एप्टीट्यूड पढ़ रहे हैं। आज की जो लाइव क्लास वो नहीं हो पाई, थोड़ा सा हम लेट हो गए। और उसका सबसे बड़ा कारण ये था कि मैं फ़िलहाल में बिल्कुल अपडेट नोट्स बना रहा हूँ और आज की हमारी जो क्लास है थोड़ी सी लंबी होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर हम एक टॉपिक को कंप्लीट कवर करने वाले हैं। और इससे पिछली वाली जो क्लास थी उसमें हमने पढ़ा था टीचिंग एप्टीट्यूड का जो इंट्रोडक्शन होता है वो हमने पढ़ा था। इसके बाद में हमने पढ़ा था कि जो शिक्षण होती है, जो शिक्षा होता है उसका उद्देश्य, उसकी प्रकृति और विशेषताओं के बारे में पढ़ा था कि शिक्षा की विशेषता क्या होती है, शिक्षा की प्रकृति क्या होती है। और इसके हमने टोटल 34 पॉइंट आपको पढ़ाए थे। और इन 30 के जो 34 के 34 पॉइंट थे इनको मैंने बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया था, आपको बहुत ही अच्छे से मैंने पूरी पूरी समझाने की कोशिश की थी। अब हम आज की क्लास में पढ़ने वाले हैं शिक्षण के उद्देश्य क्या है, ठीक है, शिक्षण के उद्देश्य क्या है। और फिलहाल का जो नेट का पेपर पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग दो ऐसे विद्वान हैं जिन्होंने शिक्षण के उद्देश्यों का क्लासिफिकेशन किया था, वहां से आजकल क्वेश्चन बनता है। तो उन दोनों विद्वानों के द्वारा जो शिक्षण के उद्देश्यों का क्लासिफिकेशन किया गया था वो भी यहाँ पर हम बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं। तो आपको अपना माइंड सेट बिल्कुल अच्छे से सेट कर लेना है, पूरे डेडिकेशन के साथ हमें पढ़ना है, बहुत शानदार तरीके से पढ़ना है और इसी बार हमें बहुत ही गजब के स्कोर के साथ जेआरएफ क्वालिफाई करना है। अब देखो, <clears throat> ब्लूम ने शिक्षण को एक त्रिकोणीय प्रक्रिया बताया था। ब्लूम महोदय ने क्या किया है, शिक्षण को एक त्रिकोणीय प्रक्रिया बताया है। इन्होंने इसके तीन पक्ष बताए हैं, ठीक है। ब्लूम ने शिक्षण को एक त्रिकोणीय प्रक्रिया बताया और इन्होंने इसके तीन पक्ष बताए। <coughs> पहला शिक्षण के उद्देश्य, दूसरा सीखने के अनुभव और तीसरा व्यवहार में परिवर्तन, ठीक है। तो ब्लूम ने शिक्षण को एक त्रिकोणीय प्रक्रिया बताया और इन्होंने इसके तीन पक्ष बताए, जिसमें पहला पक्ष होता है मेरे प्यारे साथियों शिक्षण के उद्देश्य, दूसरा होता है सीखने के अनुभव और तीसरा होता है व्यवहार में परिवर्तन। अब यहाँ पर हम बात करते हैं शैक्षिक उद्देश्यों के प्रकार। बिल्कुल जनरल तरीके से हम बात करते हैं, जो शैक्षिक उद्देश्य हैं उसके दो प्रकार होते हैं, एक सामान्य उद्देश्य होता है, एक विशिष्ट उद्देश्य होता है। जो शैक्षिक उद्देश्य हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक सामान्य उद्देश्य हो जाता है, एक विशिष्ट उद्देश्य हो जाता है। सबसे पहले हम जो ये सामान्य उद्देश्य हैं इनको कवर करने की कोशिश करते हैं। ये उद्देश्य सामान्य रूप से विज्ञान के एक विषय के रूप में होते हैं। जो शिक्षा के सामान्य उद्देश्य होते हैं ये विज्ञान के एक विषय के रूप में होते हैं। ये शिक्षण प्रक्रिया से पूर्णतः संबंधित होते हैं। जो शिक्षा के सामान्य उद्देश्य होते हैं वो शिक्षण प्रक्रिया से पूर्णतः संबंधित होते हैं, जैसे समस्या समाधान करना, आलोचनात्मक चिंतन करना और सर्जनात्मकता। ये तीनों के तीनों सामान्य उद्देश्यों में ही शामिल होते हैं। तो ठीक है, तो यहाँ पर मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ प्यारे साथियों कि शिक्षण प्रक्रिया जो सामान्य उद्देश्य होते हैं वो शिक्षण प्रक्रिया से पूर्णतः संबंधित होते हैं और इसके तीन सबसे अच्छे एग्जाम्पल है, जिसमें सबसे पहला होता है समस्या का समाधान करना, दूसरा होता है आलोचनात्मक चिंतन करना और तीसरा होता है सर्जनात्मकता। और प्यारे साथियों, यदि आप फर्स्ट पेपर का बैच लेना चाहते हो तो बिल्कुल जीरो लेवल से बिल्कुल फ्रेश बैच स्टार्ट हो चुका है, जो आप यहाँ से ले सकते हैं। ये मेरे सामने कॉन्टैक्ट नंबर है, जिन पर आप कॉन्टैक्ट करके बैच ज्वाइन कर सकते हैं। सामान्य जो उद्देश्य होते हैं इनकी कुछ विशेषताएं हैं। सबसे पहली विशेषता है कि इनको सरलता से प्राप्त नहीं किया जा सकता। शिक्षण की जो सामान्य उद्देश्य होते हैं इनको हम बिल्कुल ईजी वे में, बिल्कुल सब, सरलता से प्राप्त नहीं कर सकते, इसलिए इनको अप्राप्त उद्देश्य कहते हैं। ठीक है, शिक्षा के जो सामान्य उद्देश्य हैं इनको हम बिल्कुल इजी वे में, बिल्कुल सरलता से प्राप्त नहीं कर सकते, इसलिए इनको अप्राप्त उद्देश्य कहते हैं। इनको प्राप्त करने में समय अधिक लगता है। शिक्षा के जो सामान्य उद्देश्य हैं इनको प्राप्त करने में अधिक समय लगता है, इसलिए इनको दीर्घकाल या व्यापक उद्देश्य कहते हैं। ठीक है, तो ये था सामान्य उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य की डेफिनेशन, उसके जो कैरेक्टरिस्टिक्स थे, उसकी जो विशेषताएं थी, वो हमने यहाँ पर बहुत अच्छे से कवर कर ली हैं, जो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अब यहाँ पर हम बात करते हैं विशिष्ट उद्देश्यों के बारे में, स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट्स के बारे में। ये उद्देश्य साधारणतः पाठ्य वस्तु के प्रत्ययों तथा सिद्धांतों तक ही सीमित होते हैं। जो शिक्षण के विशिष्ट उद्देश्य हैं ये सामान्यतः पाठ्य वस्तु के प्रत्ययों और सिद्धांतों तक ही सीमित होते हैं। ठीक है, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ मेरे प्यारे साथियों कि जो शिक्षण के विशिष्ट उद्देश्य होते हैं ये सामान्यतः पाठ्य वस्तु के जो पढ़ते हैं, पाठ्य वस्तु के जो सिद्धांत हैं उन्हीं तक सीमित होते हैं। ये उद्देश्य एक समय विशेष में पढ़ाए जाने वाले प्रकरण से संबंधित होते हैं। और जो शिक्षा के विशिष्ट उद्देश्य होते हैं वो एक समय विशेष में पढ़ाए जाने वाले प्रकरण से संबंधित होते हैं। ठीक है, जो एक विशेष समय में या एक निश्चित समय में जो कंटेंट पढ़ाया जाता है उससे संबंधित होते हैं। ठीक है, तो एक निश्चित जो विशिष्ट उद्देश्य होता है वो एक निश्चित समय में या एक निश्चित विशेष समय में पढ़ाए जाने वाले कंटेंट से संबंधित होते हैं। ऐसे उद्देश्य जिनकी प्राप्ति सामान्यतः एक कक्षा कक्ष के द्वारा की जा सकती है। सामान्य उद्देश्य, देखो प्यारे साथियों, यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है, जो विशेष उद्देश्य है इनको हम सामान्य तरीके से प्राप्त कर सकते हैं। विशेष उद्देश्यों को हम सामान्यतः एक कक्षा कक्ष के शिक्षण के द्वारा प्राप्त किया जा सकता है। ठीक है, लेकिन जो सामान्य उद्देश्य है उनको हम बिल्कुल आसानी से, सरलता से प्राप्त नहीं कर सकते। तो मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ प्यारे साथियों, शिक्षण के सामान्य उद्देश्यों को बिल्कुल आसानी से प्राप्त नहीं किया जा सकता, जबकि शिक्षण के विशिष्ट उद्देश्यों को बिल्कुल आसानी से प्राप्त किया जा सकता है।
विशिष्ट उद्देश्यों को चार भागों में विभाजित किया गया है, जिसमें पहला ज्ञानात्मक होता है, दूसरा अवबोधात्मक होता है, तीसरा क्रियात्मक होता है और चौथा सर्जनात्मक होता है। ठीक है, तो जो शिक्षण के विशिष्ट उद्देश्य हैं उनको चार भागों में विभाजित किया गया है। पहला ज्ञानात्मक, दूसरा अवबोधात्मक, तीसरा क्रियात्मक और चौथा सर्जनात्मक। ठीक है, नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग, एप्लीकेशन और क्रिएटिविटी। उसके बाद में हम आगे बात करते हैं विशिष्ट उद्देश्यों की विशेषता। विशिष्ट उद्देश्यों को बिल्कुल हम आसानी से प्राप्त कर सकते हैं, इसलिए इनको प्राप्त उद्देश्य कहते हैं। जबकि जो सामान्य उद्देश्य है उनको हम आसानी से प्राप्त नहीं कर सकते, इसलिए उनको हम अप्राप्त उद्देश्य कहते हैं। जो सामान्य उद्देश्य हैं उनको प्राप्त करने में बहुत अधिक समय लगता है, इसलिए सामान्य उद्देश्यों को दीर्घकालिक उद्देश्य कहते हैं। जबकि जो विशिष्ट उद्देश्य हैं इनको प्राप्त करने में बहुत ही कम समय लगता है, इसलिए इनको अल्पकालिक उद्देश्य कहते हैं। जो विशिष्ट उद्देश्य होते हैं इसमें प्रत्यास्मरण है, प्रत्याविज्ञान है और प्रत्याविवरण है, इन तीनों को शामिल किया जाता है। तो क्वेश्चन आ जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा विशिष्ट उद्देश्य संबंधित नहीं है। ऑप्शन ए होगा प्रत्यास्मरण, ऑप्शन बी होगा प्रत्याविज्ञान, ऑप्शन सी होगा प्रत्याविवरण, ऑप्शन डी कुछ और होगा। तो जब आपको पता होना होगा कि भाई प्रत्यास्मरण, प्रत्याविज्ञान और प्रत्याविवरण ये तीनों के तीनों विशिष्ट उद्देश्य से संबंधित है, तभी आप क्वेश्चन को ठीक कर पाओगे, अदरवाइज आप क्वेश्चन को गलत कर दोगे। तो ये थे मेरे प्यारे साथियों शिक्षण के सामान्य उद्देश्य और विशिष्ट उद्देश्यों के बारे में। आपको बहुत अच्छे से ये समझ में आ गया होगा। इससे संबंधित आपका जो भी डाउट है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। शिक्षण का उद्देश्य मात्र तथ्यों का स्मरणीकरण न होकर दक्षता की प्राप्ति तथा ज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक योग्यताओं का विकास करना होता है। जो शिक्षण का उद्देश्य होता है वो मात्र तथ्यों का स्मरणीकरण करना, स्मरणीकरण का मतलब होता है तथ्यों को याद करना ही ना होकर दक्षता की प्राप्ति करना होता है। ठीक है, दक्षता का मतलब उसमें दक्ष बनना, उसमें बहुत ही अच्छी क्वालिटी पैदा करना। देखो जो शिक्षण होता है ना उसका उद्देश्य केवल किसी टॉपिक को, किसी फैक्ट को याद करना ही नहीं होता, बल्कि शिक्षण का सबसे बड़ा उद्देश्य होता है कि जो भी विषय वस्तु आप पढ़ रहे हो, जो भी आप कंटेंट पढ़ रहे हो, उसमें दक्ष होना। अब दक्ष होने का मतलब है कि उसमें आप किंग बनना। ठीक है, सपोज that कोई टॉपिक है, एक तो आप उसको याद करो, तो याद करने में क्या करोगे, आप उसको रटने की कोशिश करोगे, उसमें आप समझने पर कम फोकस करोगे। ठीक है, तो यदि किसी भी टॉपिक को आप याद करते हो, समझने पर कम फोकस करते हो, केवल आप याद ही कर रहे हो, केवल याद कर रहे हो, तो उसको आप बोलोगे स्मरण करना। और यदि किसी टॉपिक को आप याद भी कर रहे हो, उसका कॉन्सेप्ट भी क्लियर कर रहे हो, उसको बहुत अच्छे से समझ भी रहे हो, तो आप उसमें क्या हो गए, ओवरऑल दक्ष हो गए। जैसे आपने बोला होगा कई बार कि यार तू तो इस काम में दक्ष है, तो हम ये किसको बोलते हैं, जिस पर हमें विश्वास होता है कि ये बंदा इस काम को कर सकता है। ठीक है, तो यदि आप किसी भी टॉपिक में दक्ष हो गए तो उसका मतलब है कि आप उस टॉपिक में बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट हो गए, आपको उस टॉपिक का बहुत ज़्यादा नॉलेज हो गया। ठीक है, अब यहाँ पर मैंने स्पेशली एक पॉइंट बना दिया प्यारे साथियों, आजकल NET JRF के पेपर में शिक्षण के उद्देश्यों के दो अलग-अलग विद्वान हैं, दो अलग-अलग विद्वान हैं जिन्होंने शिक्षण के उद्देश्यों के ऊपर काम किया था, जिसमें एक का नाम है मेरे प्यारे साथियों ब्लूम का शिक्षण उद्देश्यों का वर्गीकरण और दूसरे हैं गैग्ने ब्रिग्स के द्वारा शिक्षण उद्देश्यों का वर्गीकरण। ठीक है, तो यहाँ पर हम दोनों को पढ़ेंगे। गैग्ने ब्रिग्स के द्वारा जो शिक्षण के उद्देश्यों का क्लासिफिकेशन किया गया था उसको भी यहाँ पर हम पढ़ेंगे, साथ ही साथ ब्लूम के द्वारा जो शिक्षण के उद्देश्यों का क्लासिफिकेशन किया गया था उसको भी यहाँ पर बहुत अच्छे से हम पढ़ने की कोशिश करेंगे और आपको बहुत अच्छे से समझाएंगे। ठीक है, अब सबसे पहले हम पढ़ते हैं ब्लूम द्वारा शिक्षण उद्देश्यों का वर्गीकरण। ब्लूम महोदय ने जो शिक्षण उद्देश्यों का क्लासिफिकेशन किया था उसको यहाँ पर हम बहुत अच्छे से पढ़ने की पूरी पूरी कोशिश करते हैं। ब्लूम के वर्गीकरण को शिक्षा के उद्देश्य के नाम से भी जाना जाता है। पहली बात मेरे प्यारे साथियों, जो ब्लूम के शिक्षण का उद्देश्यों का वर्गीकरण था उसको शिक्षा के उद्देश्यों के नाम से भी जाना जाता है। ब्लूम के वर्गीकरण को ब्लूम टैक्सोनॉमी कहा जाता है। ठीक है, ब्लूम का जो शिक्षा के उद्देश्यों का जो वर्गीकरण था उसको हम शिक्षा के उद्देश्यों के नाम से जानते हैं और इसको ब्लूम टैक्सोनॉमी भी कहा जाता है। तो ब्लूम टैक्सोनॉमी का संबंध किससे है? ब्लूम के शिक्षण के उद्देश्यों से संबंधित है। शिक्षण के द्वारा छात्रों के व्यवहार में परिवर्तन लाने का प्रयास किया जाता है। देखो शिक्षण का सबसे मेन मोटिव क्या होता है, हम शिक्षण करते हैं, देखो शिक्षण का मतलब क्या होता है तो ये आपको पता होगा यदि आपने मेरी पहली क्लास देखी होगी कि शिक्षण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें सीखने और सिखाने का काम किया जाता है। किसका? सीखने और सिखाने का काम किया जाता है। अब यदि आप कोई भी चीज, कोई भी फैक्ट, कोई भी काम करना सीख रहे हो तो आपके व्यवहार में क्या होगा, ऑटोमेटिकली परिवर्तन होगा। यदि आपके व्यवहार में परिवर्तन हो रहा है तो समझो आप कुछ नया सीख रहे हो। ठीक है, तो जो शिक्षण होता है ना उसका सबसे बड़ा उद्देश्य होता है छात्र के व्यवहार में परिवर्तन लाने का प्रयास करना, छात्र के व्यवहार में परिवर्तन लाने की कोशिश करना। ब्लूम के वर्गीकरण को थ्री एच भी कहते हैं। ये क्वेश्चन आ चुका कि थ्री एच किससे संबंधित है, तो ब्लूम महोदय ने जो शिक्षण के उद्देश्यों का क्लासिफिकेशन किया था उसको थ्री एच के नाम से जाना जाता है। अब थ्री एच कौन कौन से हैं, जैसे हैंड है, हेड है और हार्ट है। हार्ट का मतलब होता है हृदय, जो भाव से संबंधित है। हैंड का मतलब है मेरे प्यारे साथियों हाथ, जो कि क्रिया से संबंधित है, फिजिकल एक्टिविटी से संबंधित है। और तीसरा एच का मतलब होता है हेड, हेड का मतलब होता है सिर, सिर का मतलब होता है मानसिक, मतलब ज्ञान से संबंधित है। ठीक है, तो थ्री एच का मतलब होता है प्यारे साथियों हेड, हैंड और हार्ट। हार्ट का मतलब होता है भावात्मक, हैंड का मतलब होता है क्रियात्मक और हेड का मतलब होता है प्यारे साथियों ज्ञानात्मक। ठीक है, तो बताओ ये सारी चीजें आपको बहुत अच्छे से समझ में आई कि नहीं आई? यहां तक का जो भी हमने पढ़ा वो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया कि नहीं आया?
अब हम एक एक को करके पढ़ते हैं। थोड़ा सा और यहाँ पर मैं बता देता हूँ इंपॉर्टेंट पॉइंट। ब्लूम ने अनुदेशात्मक उद्देश्यों के वर्गीकी का उद्देश्य शिक्षा में अवधारणाओं, प्रक्रियाओं और सिद्धांतों का विश्लेषण व मूल्यांकन करना बताया था। ठीक है, ब्लूम ने अनुदेशात्मक उद्देश्यों का जो वर्गीकरण किया था उसका उद्देश्य शिक्षा में अवधारणाओं, प्रक्रियाओं और सिद्धांतों का विश्लेषण करना व मूल्यांकन करना बताया था। ज्ञानात्मक पक्ष को ब्लूम ने, भावात्मक पक्ष को ब्लूम क्रॉस क्रोथवोहल द्वारा, दोबारा से देखना प्यारे साथियों, ज्ञानात्मक पक्ष को ब्लूम ने, भावात्मक पक्ष को ब्लूम, क्रोथवोल और मसीहा ने, क्रियात्मक या मनोपेशीय पक्ष को सिम्पसन, हेरो और ब्लूम ने प्रस्तुत किया था। ठीक है, तो ये ध्यान रखना प्यारे साथियों, ज्ञानात्मक पक्ष को किसने प्रस्तुत किया था? केवल ब्लूम ने किया था। भावात्मक पक्ष को किसने प्रस्तुत किया था? ब्लूम ने, क्रोथवोहल ने और मसीहा ने। और क्रियात्मक व मनोपेशीय पक्ष को किसने प्रस्तुत किया था? सिम्पसन ने, हेरो ने और ब्लूम ने। ठीक है, यहाँ से भी क्वेश्चन बन जाएगा, मिलान का क्वेश्चन पूछ लेगा, ज्ञानात्मक लिख देगा, भावात्मक लिख देगा, क्रियात्मक लिख देगा, सामने ब्लूम लिख देगा, क्रोथवोहल, मसीहा और ब्लूम लिख देगा, सिम्पसन, हेरो और ब्लूम लिख देगा और फिर मिलान करवा लेगा। तो आपको ये अच्छे से ध्यान में रखना है। ज्ञानात्मक पक्ष के उद्देश्यों का वर्गीकरण, इसमें विशेष तथ्यों का पुनर्स्मरण या पहचान या प्रक्रियागत स्वरूप एवं परिकल्पनाएं शामिल होती हैं। ठीक है, ज्ञानात्मक पक्ष का के उद्देश्यों का वर्गीकरण, तो इसमें विशेष तथ्यों को याद करने का, ठीक है, विशेष तथ्यों को पहचानने का, विशेष तथ्यों की से प्रक्रिया करवाने का, ठीक है, विशेष तथ्यों से परिकल्पना बनाने का काम शामिल होता है। ठीक है, ज्ञानात्मक पक्ष का मतलब होता है ज्ञान बढ़ाने से संबंधित होता है, इसका संबंध ज्ञान से होता है। ठीक है, अब ज्ञान कैसे बढ़ेगा? जब आप किसी तथ्यों को याद करोगे, आप किन्हीं तथ्यों को बार-बार रिपीट करोगे, आपका ज्ञान बढ़ेगा। जब आप तथ्यों को पहचानने लग जाओगे तो वो किसको बता रहा है? जब आप तथ्यों को पहचानने लग जाओगे तो ये किसको बता रहा है कि भाई आपको इन तथ्यों का ज्ञान है। ठीक है, यदि आप तथ्यों को काम लेना सीख गए, आप फैक्ट को काम लेना सीख गए, तो ये किसको बता रहा है कि भाई आपके अंदर ज्ञान है, जिसकी वजह से आप तथ्यों को काम लेना सीख गए हैं। ठीक है, आप तथ्यों के आधार पर परिकल्पना बना रहे हो, तो ये आपके ज्ञान को इंडिकेट कर रहा है। ठीक है, तो एक इसमें विशेष तथ्यों को याद करना, बार-बार रिपीट करना, विशेष तथ्यों की पहचान करना, विशेष तथ्यों का प्रक्रिया करना, विशेष तथ्यों का उपयोग करना और विशेष तथ्यों के आधार पर परिकल्पनाएं बनाना, ये सारा सब कुछ किसको बताता है? ज्ञान को बताता है। ठीक है, इसमें कुल छह मुख्य श्रेणियां होती हैं। यह प्रणाली सरल से जटिल तथा मूर्त से अमूर्त की ओर जाती है। ठीक है, जो ज्ञानात्मक पक्ष की प्रणाली है वो सरल से जटिल की ओर, मूर्त से अमूर्त की ओर जाती है।
यह पक्ष ज्ञान तथा सूचनाओं का संग्रहण तथा उनके उपयोग से संबंधित है। इस पक्ष में सूचनाओं, तथ्यों, शब्दों व सिद्धांतों की जानकारी दी जाती है। यह पक्ष ज्ञान तथा सूचनाओं का संग्रहण तथा उनके उपयोग से संबंधित होता है। जो ज्ञानात्मक पक्ष होता है, यह पक्ष ज्ञान, सूचनाओं के संग्रह और उनके उपयोग से संबंधित होता है। इस पक्ष में सूचनाओं, तथ्यों, शब्दों, सिद्धांतों की जानकारी दी जाती है। ठीक है, जो ज्ञानात्मक पक्ष होता है इसमें सूचनाओं की, तथ्यों की, शब्दों की और सिद्धांतों की जानकारी दी जाती है। ज्ञानात्मक क्षेत्र उन उद्देश्यों को समावेशित करता है जो ज्ञान के पुनर्स्मरण तथा प्रत्यभिज्ञान तथा मानसिक योग्यताओं के विकास से संबंधित होते हैं। ठीक है, तो जो ज्ञानात्मक क्षेत्र है वो उन उद्देश्यों को समावेशित करता है, उन उद्देश्यों को सम्मिलित करता है जो ज्ञान के पुनर्स्मरण, पुनर्स्मरण का मतलब होता है उसे बार बार याद करना, उसको रिपीट करना, प्रत्यभिज्ञान और मानसिक योग्यताओं के विकास से संबंधित होता है। ठीक है, तो ज्ञानात्मक क्षेत्र में उन उद्देश्यों को शामिल किया जाता है जो ज्ञान के पुनर्स्मरण, ज्ञान के प्रत्यभिज्ञान और ज्ञान के मानसिक योग्यताओं के विकास से संबंधित होते हैं। ज्ञानात्मक पक्ष को छह भागों में विभाजित किया गया है, जिसमें सबसे पहले हम ज्ञान के बारे में पढ़ते हैं, नॉलेज। इसमें विद्यार्थियों को पाठ्य वस्तु के विशिष्ट तथ्य, पदों, परंपराओं, प्रचलित प्रचलनों, वर्गों, कसौटियों का प्रत्यक्ष ज्ञान एवं प्रत्यास्मरण कराने का प्रयास किया जाता है। ठीक है, ज्ञान में क्या होता है, इसमें विद्यार्थियों को पाठ्य वस्तु के जो विशिष्ट तथ्य हैं, पाठ्य वस्तु के जो विशिष्ट पद हैं, पाठ्य वस्तु से संबंधित जो परंपराएँ हैं, जो प्रचलन है, जो वर्ग हैं, जो कसौटियां हैं, कसौटियों का मतलब होता है जो कमियाँ हैं, उनका प्रत्यक्ष ज्ञान करवाया जाता है और उन सभी चीजों को याद कराने का प्रयास किया जाता है। ठीक है, इसको हम ज्ञान से संबंधित मानेंगे। जैसे परिभाषा, सूची, प्रत्यय, सूत्र, संकेत आदि को प्रत्यास्मरण करना, पहचानना व पुनरुत्पादन करना, ये क्या होता है, ज्ञान होता है। ठीक है, परिभाषाओं को, सूचियों को, प्रत्यय को, सूत्र को, संकेत को आदि को प्रत्यास्मरण करना, आदि को पहचानना, आदि का पुनरुत्पादन करना, ये किससे संबंधित है मेरे प्यारे लाडलो, ज्ञान से संबंधित है। उसके बाद हम बात करते हैं बोध के बारे में, कॉम्प्रहेंशन। इसके अंतर्गत पढ़ी हुई विषय वस्तु को अपने शब्दों में व्याख्या करना उल्लेख करता है, अनुवाद करना, अंतर करना, वर्गीकरण करना, तुलना करना, पुष्टि करना, विवेचन करना आदि क्रियाएँ शामिल होती हैं। ठीक है, तो एक शब्द में मैं समझा देता हूं प्यारे साथियों, अवबोध का मतलब क्या होता है कि आपका जो भी कंटेंट पढ़ा हुआ है, ठीक है, आपने किसी टॉपिक को पढ़ा और यदि आप उस टॉपिक को आप अपने खुद के शब्दों में, आप अपने खुद की लैंग्वेज में लिख रहे हो, तो वो क्या है, अवबोध है। ठीक है, तो अवबोध में किसको शामिल किया जाता है कि आपके द्वारा पढ़े हुए किसी भी टॉपिक को यदि आप अपने खुद के शब्दों में कन्वर्ट कर रहे हो, यदि आप उस टॉपिक को अपने शब्दों में लिख रहे हो, ठीक है, यदि आप उस टॉपिक का अपने शब्दों में अंतर कर रहे हो, उसका वर्गीकरण कर रहे हो, तुलना कर रहे हो, पुष्टि कर रहे हो, तो ये अवबोध से संबंधित होता है। अवबोध का मतलब एक शब्द में समझा दूँ कि मेरे प्यारे साथियों, पढ़े हुए किसी भी टॉपिक को अपने शब्दों में रिप्रेजेंट करना। प्रयोग, इसके अंतर्गत सीखे गए ज्ञान को व्यवहारिक रूप से लागू करना, पूर्व ज्ञान को नवीन ज्ञान के साथ जोड़ना, नवीन प्रयोग करना, प्रयोगों को स्वयं करके देखना, पूर्वानुमान करना, पूर्वानुमानों का सत्यापन करना, तथ्यों में संबंध स्थापित करना, इसको शामिल किया जाता है। ठीक है, प्रयोग देखो, प्रयोग का मतलब होता है उसका उपयोग लेना। ठीक है, आपने जो भी ज्ञान इकट्ठा किया, आपने पढ़ा, पढ़ने से आपको जो भी ज्ञान मिला उस ज्ञान का प्रयोग करना। ठीक है, उस ज्ञान, ज्ञान का क्या करना, प्रयोग करना। अब उस ज्ञान का आप किस तरीके से प्रयोग कर सकते हो? पहला, आपने जो ज्ञान इकट्ठा किया उस ज्ञान को व्यवहारिक रूप से लागू करना। ठीक है, उस ज्ञान को व्यवहार में लाना। जैसे सपोज that आपने पढ़ लिया कि भाई दूसरों का या बड़ों का आदर करना चाहिए, बड़ों का सम्मान देना चाहिए, आपने पढ़ लिया, और यदि आप इसको व्यवहार में भी ला रहे हो, व्यवहार में लाने का मतलब है कि आप वास्तविक रूप से ही बड़ों का सम्मान कर रहे हो। जैसे ही बड़ा इंसान दिखा, आपने उनका सम्मान किया, आपने उनको बहुत रेस्पेक्ट से बोला, आपने उनको प्रणाम किया, तो ये क्या हो गया कि आपने उस लाइन को व्यवहार में ले लिया। ठीक है, तो व्यवहार में लाने का मतलब है कि जो भी आपने पढ़ा है उसको रियल में यूज करना। ठीक है, उसके बाद पूर्व ज्ञान को नवीन ज्ञान के साथ जोड़ना। आपका जो पहले का ज्ञान है उसको आपने जो अभी फिलहाल में ज्ञान प्राप्त किया है उसके साथ कनेक्ट करना, उसके साथ जोड़ना। नवीन प्रयोग करना, आपने नया ज्ञान सीखा, उस नए ज्ञान के बेस पर आप अलग-अलग नए काम करें। प्रयोग को स्वयं करके देखना। ठीक है, आपने जो भी नया ज्ञान प्राप्त किया उसको आप जिस तरीके से व्यवहार में ला सकते हो, आप उस नए ज्ञान का जिस जिस तरीके से उपयोग कर सकते हो उस तरीके से आप उपयोग करके देखें। भाई आपने नया जो भी ज्ञान प्राप्त किया है, हर एक आपके नए ज्ञान का प्रयोग करना। ठीक है, आपको जो भी नया ज्ञान मिला उस नए ज्ञान को आप किस किस जगह पर प्रयोग कर सकते हैं वो प्रयोग करके देखना। पूर्वानुमान लगाना, पूर्वानुमान करना मतलब आप अनुमान लगाना, पूर्वानुमानों का सत्यापन करना, ठीक है, तथ्यों में संबंध स्थापित करना। तो ओवरऑल यही है मेरे प्यारे साथियों पूरी कहानी। प्रयोग का मतलब कि आपने पढ़कर जो भी ज्ञान इकट्ठा किया था उस ज्ञान को प्रयोग में लाना। उसके बाद होता है विश्लेषण और संश्लेषण। देखो पांचवा पॉइंट विश्लेषण का है, चौथा पॉइंट विश्लेषण का है, पांचवा पॉइंट संश्लेषण का है। सबसे पहले मैं इन दोनों शब्दों का मतलब समझा देता हूं आपको कि विश्लेषण का मतलब क्या होता है, संश्लेषण का मतलब क्या होता है। देखो दो कंडीशन होती हैं। पहला होता है ये टॉपिक है, इसको आपने दो भागों में डिवाइड किया, फिर इन दोनों भागों को दो भागों में डिवाइड कर दिया, फिर प्रत्येक भाग को आपने दो भागों में डिवाइड कर दिया, ठीक है। दूसरा क्या है, ये ज्ञान था, ठीक है, इसको आपने शॉर्ट बना दिया, ठीक है, फिर इस ज्ञान को आपने शॉर्ट बना दिया, फिर इस ज्ञान को आपने शॉर्ट बना दिया, ठीक है। तो विश्लेषण का मतलब होता है कि छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़-तोड़ के समझाना। विश्लेषण का मतलब क्या होता है कि किसी भी टॉपिक को बिल्कुल छोटे-छोटे शब्दों में तोड़कर समझाना, मतलब किसी भी सब, विषय को, किसी भी टॉपिक को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ के समझाना। छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ के समझाने का मतलब है कि उसको बहुत ही अच्छे से समझाना, बिल्कुल गहराई से समझाना। तो ये होता है विश्लेषण करना। जैसे पेपर में क्वेश्चन आता है कि इस टॉपिक का विश्लेषण करो, तो हम विश्लेषण में क्या करते हैं कि उस टॉपिक के बारे में हम सब कुछ लिख देते हैं। उस टॉपिक के अंदर हम जो भी शब्दों का यूज कर रहे हैं हर एक शब्द का मतलब बता देते हैं। तो विश्लेषण का मतलब होता है कि जो भी टॉपिक है उसको छोटे-छोटे भागों में तोड़ते हुए बिल्कुल गहराई तक समझाना, उस टॉपिक से रिलेटेड जो भी कॉन्सेप्ट है हर एक कॉन्सेप्ट को बिल्कुल डीपली तरीके से समझाना। और संश्लेषण क्या होता है प्यारे साथियों, विश्लेषण से जस्ट अपोजिट होता है। संश्लेषण में हम क्या करते हैं कि जो आपका ज्ञान है उसको हम इकट्ठा करते हैं, और विश्लेषण में क्या होता है उसको हम बिखेरने का काम करते हैं। बिखेरने का मतलब है कि भाई कोई भी टॉपिक है उसको बहुत अच्छे से, बहुत गहराई से समझाने के लिए हम क्या करते हैं, उसके हर एक छोटे-छोटे शब्द का मतलब बताते हैं, बहुत गहराई तक उसकी पहुँचने की हम कोशिश करते हैं। और संश्लेषण में क्या होता है, विश्लेषण से अपोजिट होता है, उसमें हम ज्ञान को इकट्ठा करने की कोशिश करते हैं। जैसे यहाँ पर हम इस तरीके से जाएंगे तो ये क्या होगा, विश्लेषण होगा। यदि हम इस तरीके से जाते हैं तो ये संश्लेषण होगा। इसके अंतर्गत विषय वस्तु को विभक्त करना, तथ्यों का विश्लेषण करना, संबंधों का विश्लेषण करना, अलग कर घटकों में बांटना आदि क्रियाएं कराई जाती हैं। संश्लेषण, इसमें सर्जनात्मक व्यवहार पर बल दिया जाता है। सर्जनात्मक का मतलब होता है सर्जन करना, मतलब इकट्ठा करना, ठीक है, इकट्ठा करना होता है भाई, इकट्ठा करना, मैं फिर से बोल रहा हूं इकट्ठा करना। जो विश्लेषण होता है, विश्लेषण में हम बिखेरने का काम करते हैं, संश्लेषण में हम इकट्ठा करने का काम करते हैं। विश्लेषण में हम ज्ञान को बिखेरते हैं, बिखेरने का मतलब है कि हर एक छोटे-छोटे टॉपिक तक पहुंचने की कोशिश करते हैं, हर एक छोटे-छोटे बिंदु तक, हर एक छोटे-छोटे शब्द तक पहुंचने की कोशिश करते हैं। और संश्लेषण में हमारा जो भी ज्ञान है उसको हम इकट्ठा करने की कोशिश करते हैं। इसके अंतर्गत निष्कर्ष निकालना, सामान्यीकरण करना, सारांशीकरण करना, विचारों भावों को नवीन रूप देना, शोध कार्य की योजना बनाना, नवीन योजना बनाना शामिल किया जाता है। अब संश्लेषण विश्लेषण को मैं एक प्यारे से एग्जाम्पल के साथ समझा देता हूँ। जैसे मैंने आपको 10 लाइन पढ़ाई, ठीक है, और मैंने बोला कि चलो भाई अब इसका निष्कर्ष निकालो। मैंने आपको 10 लाइन दे दी, ठीक है, दो कंडीशन है भाई, दो कंडीशन बना रहा हूं मैं। ये मैंने आपको 10 लाइन दे दी, और मैंने बोला कि भाई अब इसका आप कंक्लूजन निकालो, निष्कर्ष निकालो। दूसरे साइड मैंने आपको एक निष्कर्ष दिया और मैंने कहा कि भाई ये निष्कर्ष क्या एक टॉपिक है, मैंने आपको एक टॉपिक दिया और इसको कहा कि मैंने भाई आप इस टॉपिक को आप डीपली समझाओ। आपने इस टॉपिक को डीपली समझाने के लिए क्या किया, आपने टोटल 10-15 लाइन लिख दी और इस 10-15 लाइनों में आपने इस टॉपिक को बिल्कुल अच्छे से समझा दिया। आपने कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं छोड़ी इस टॉपिक से रिलेटेड जो आपने कवर ना की हो। दो कंडीशन, पहली कंडीशन में आपने, मैंने आपको 10 लाइन दे दी और मैंने कहा कि भाई निष्कर्ष निकालो, तो आप क्या कर रहे हो, इन 10 की 10 लाइनों को पढ़ रहे हो, ठीक है, इन 10 की 10 लाइनों को पढ़ा आपने, फिर आपने इनको समझा और लास्ट में क्या किया, आपने एक कंक्लूजन निकाला, आपने एक निष्कर्ष निकाला और वो निष्कर्ष किसको बता रहा है, इन 10 की 10 लाइनों को बता रहा है। इस निष्कर्ष में इन 10 लाइनों का जो वास्तविक अर्थ है वो शामिल है। तो ये आपने क्या कर दिया, संश्लेषण कर दिया। आपने इन 10 लाइनों का जो ज्ञान था उसको आपने इकट्ठा किया और आपने एक निष्कर्ष में उसको बता दिया। विश्लेषण में आपने क्या किया कि एक टॉपिक था, ठीक है, एक टॉपिक था, उस टॉपिक को आपने बिल्कुल डिटेल से समझाया। डिटेल में समझाने के लिए आपने क्या किया, उस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी कीवर्ड थे, जितने भी पॉइंट थे, हर एक पॉइंट को आपने खोल खोल के समझाया, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि संश्लेषण और विश्लेषण क्या होता है। लास्ट में बात करते हैं मूल्यांकन के बारे में। इसमें पाठ्य वस्तु के नियमों, सिद्धांतों तथा तथ्यों के संबंध में आलोचनात्मक दृष्टिकोण अपनाया जाता है। इसमें छात्र आलोचनात्मक व्याख्या करता है, निर्णय लेना, तर्क प्रस्तुत करना, साक्ष्यों के आधार पर मूल्यों का निर्धारण करना आदि शामिल होते हैं। अब हम मूल्यांकन करते हैं। भाई मूल्यांकन करने का उद्देश्य क्या होता है, हम मूल्यांकन क्यों करते हैं? देखो, आलोचनात्मक व्याख्या करना हमारा मूल्यांकन करने, करने का भी एक उद्देश्य हो सकता है, ठीक है। किसी ने कोई काम किया, कोई भी कैंडिडेट है, उसने काम किया, सपोज डेट मैं यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, मैंने पढ़ाया। अब यहाँ पर दो तरीके के कैंडिडेट होंगे, एक तो वो कैंडिडेट जो मेरा यहाँ पर आलोचनात्मक तरीके से मूल्यांकन करेंगे, तो मेरा आलोचनात्मक तरीके से मूल्यांकन करने के लिए वो क्या करेंगे, मेरी जो भी ये क्लास है उसको बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है, इसको अच्छे से देखेंगे और फिर जो कमियां हैं उन कमियों को बताएंगे वो कि सर आपके अंदर ये ये कमियां हैं, आप इनको सुधारो, आप एक अच्छे टीचर नहीं हो। लेकिन उन्होंने क्या कर दिया, मेरा मूल्यांकन कर दिया। और उन्होंने मेरा मूल्यांकन किस तरीके से किया, आलोचनात्मक व्याख्या के द्वारा किया। उन्होंने मेरी क्लास को देखा, किस मकसद से, मेरी आलोचना करने के मकसद से, और उन्होंने मेरी क्लास को अच्छे से देखा, फिर मेरी क्लास की जो कमियां थी उन कमियों को निकाला उन्होंने, और फिर मेरा, मेरे को उन्होंने बताया कि सर आपकी क्लास में ये ये कमियां थी। तो उन्होंने क्या कर दिया, मेरी इस क्लास का आलोचनात्मक व्याख्यान कर दिया। और ये जो आलोचनात्मक व्याख्यान है वो क्या हो गया, मूल्यांकन हो गया, ठीक है। उन्होंने मेरी क्लास की जो भी कमियां थी उन सभी कमियों को उस मूल्यांकन के द्वारा मेरे को बता दिया।
ठीक है, निर्णय लेना, निर्णय ले लिया कि सर आपकी क्लास ये खराब है। जो प्यारे साथी ऐसे बोलेंगे सर आपकी क्लास बहुत मस्त है, उन्होंने मेरी क्लास को देखा, देखने के बाद में उन्होंने सोचा कि यार सच में ही मस्त क्लास है। उन्होंने निर्णय ले लिया कि सर की तो हमें बैच लेना है और अब हमें नेट के फर्स्ट पेपर की इन्हीं सर के साथ तैयारी करनी है। तो उन्होंने क्या कर लिया, निर्णय ले लिया। अब उन्होंने ये निर्णय किस बेस पर लिया था? उन्होंने मेरी सभी के सभी क्लासों को देखा, सभी की सभी क्लासों को देखकर और मेरी क्लासों का क्या किया, मूल्यांकन किया। मेरी क्लासों में कमियाँ ढूँढने की कोशिश की, उन्होंने मेरी क्लास में अच्छी बातें ढूँढने की कोशिश की और जब उनको ज़्यादा अच्छी बातें लगी मेरी क्लास से तो उन्होंने डिसीजन ले लिया कि अब हमें सर का बैच लेना है। तर्क प्रस्तुत करना, साक्ष्यों के आधार पर मूल्यों का निर्धारण करना, ठीक है, ये सारा सब कुछ इसके अंदर शामिल होता है। तो मूल्यांकन करना, भाई कोई भी काम हो रहा है, ठीक है, कोई भी कैंडिडेट यदि दूसरे के काम में कमी निकाल रहा है तो वो मूल्यांकन कर रहा है। कोई भी कैंडिडेट यदि दूसरे के काम को बहुत अच्छा बता रहा है तो भी वो उसका मूल्यांकन कर रहा है। समस्त छह पक्षों को निम्न से उच्च क्रम की ओर व्यवस्थापन करना, जो ये ज्ञानात्मक पक्ष के जो छह क्रम थे या छह पक्ष थे, इनको हम निम्न से उच्च की ओर व्यवस्थित कर रहे हैं। सबसे निम्न होता है ज्ञान, ज्ञान से उच्च होता है बोध, बोध से उच्च होता है प्रयोग, प्रयोग से उच्च होता है विश्लेषण करना, विश्लेषण करने से उच्च होता है संश्लेषण करना और संश्लेषण करने से उच्च होता है मूल्यांकन करना। ठीक है, तो ज्ञानात्मक पक्ष, जो ज्ञानात्मक पक्ष है इसके टोटल छह उपवर्ग हैं और इन छह उपवर्गों में सबसे निम्न क्रम पर आता है ज्ञान, उससे उच्च क्रम पर बोध, बोध से उच्च क्रम पर प्रयोग, प्रयोग से उच्च क्रम पर विश्लेषण, विश्लेषण से उच्च प्रयोग पर उच्च क्रम पर संश्लेषण और संश्लेषण से उच्च क्रम पर आता है मूल्यांकन करना। तो बताओ प्यारे साथियों, ये आपको बहुत अच्छे से समझ में आया कि नहीं आया? एक बार कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप जरूर बताओ। अब हम बात करते हैं भावात्मक पक्ष के बारे में, ठीक है, अफेक्टिव डोमेन के बारे में। इस पक्ष का संबंध मनुष्य के हृदय के भावों से होता है। भावात्मक पक्ष यह हार्ट से संबंधित होता है। भाई भाव कहाँ से निकलते हैं? हमारे हार्ट से निकलते हैं। तो जो भावात्मक पक्ष है इसका संबंध मनुष्य के हृदय के भावों से होता है। इस पक्ष में उन उद्देश्यों को लिया जाता है जो छात्रों की रुचि, अभिवृत्ति, मूल्य आदि में व्यवहारगत परिवर्तन लाते हैं, उनका विकास करते हैं। ठीक है प्यारे साथियों, तो जो भावात्मक पक्ष होते हैं वो पक्ष मनुष्य की भावनाओं के साथ जुड़े हुए होते हैं, मनुष्य के हृदय के साथ जुड़े होते हैं, मनुष्य के विचारों के साथ जुड़े हुए होते हैं। ठीक है, आपको कोई चीज़ अच्छी लगती है, कोई चीज़ खराब लगती है, तो वो क्या है, आपके भाव के साथ जुड़ गई, आपके विचारों के साथ जुड़ गई। ठीक है, तो जो भावात्मक पक्ष होते हैं वो मनुष्य के हृदय, मनुष्य के भाव, मनुष्य के विचारों के साथ जुड़े होते हैं। और इस पक्ष में हम उन उद्देश्यों को शामिल करते हैं जो छात्रों की रुचि, इंटरेस्ट से संबंधित होते हैं। भाई आपको कोई चीज़ अच्छी लग रही है, कोई चीज़ खराब लग रही है, तो वो आपके भावनाओं के साथ जुड़ी हुई है। ठीक है, मूल्य और अभिवृत्ति, इन सब में परिवर्तन लाना भावात्मक से संबंधित होता है।
अब इस पक्ष को छह भागों में विभाजित किया गया, जो भावात्मक पक्ष है इसको भी छह भागों में विभाजित किया गया। सबसे पहला होता है आग्रहण करना, रिसीविंग करना। इसका अर्थ छात्रों की ग्रहण करने की इच्छा से संबंधित होता है। इसके अंतर्गत घटना व क्रिया को ग्रहण करने की इच्छा, क्रिया के प्रति जागरूकता, क्रिया पर ध्यान देना, स्वीकार करना आदि अधिगम उपलब्धियां छात्र द्वारा अर्जित की जाती हैं। तो ग्रहण, आग्रहण का मतलब क्या होता है? रिसीविंग करना। इसका अर्थ क्या होता है? छात्रों की ग्रहण करने की इच्छा से होता है कि छात्रों ने कितना ग्रहण किया, छात्रों ने कितना ज्ञान अचीव किया। जैसे यहाँ पर मेरी क्लास चल रही है तो मेरी क्लास में आग्रहण से मतलब क्या होगा कि मैं ये जो यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ, ये जो मैं पढ़ा रहा हूँ, यहाँ से आप कितना ग्रहण कर रहे हो, ठीक है। इसके अंतर्गत घटना व क्रिया को ग्रहण करना, बिल्कुल घटना व क्रिया को ग्रहण करना, जो भी मैं यहाँ पढ़ा रहा हूँ, जो भी मैंने आपको बातें बताई हैं, उनमें से आपने कितनी बातों को ग्रहण किया है। करने की इच्छा, ठीक है, करने की इच्छा का मतलब है आपने सपोज that कोई काम कर रहा है, कोई कैंडिडेट है, वो कोई काम कर रहा है या कोई काम सिखा रहा है और आपने उस काम को सीखने की कोशिश की। अब मैं दोबारा एग्जांपल देता हूँ इसको बहुत अच्छे से समझाने का। कोई कैंडिडेट है, एक मशीन चलाना सिखा रहा है, ये एक मशीन है, इसको कोई कैंडिडेट चलाना सिखा रहा है। अब यहाँ पर दस लोग बैठे हुए हैं, दस लोगों में से दो ने कहा कि यार अब तो इस मशीन को हम चला देंगे, क्या हम तो अब इस मशीन को चला देंगे। उन्होंने बोला कि यार अब हमें दो, अब हम इस मशीन को सही करके दिखाते हैं, अब हम इस मशीन को चला कर दिखाते हैं। पांच ने बोला कि यार हो सकता है हम चला भी दें, हो सकता है हम नहीं भी चलाएं, कृपया करके एक बार आप दोबारा बता दें कि हम इस मशीन को कैसे चलाएं, फिर तो हम हंड्रेड परसेंट बता देंगे कि कैसे चलाएं। और तीन ने बोला कि भाई हमारे तो भेजे में बिल्कुल नहीं बैठा कि इस मशीन को कैसे चलाएं। कंडीशन क्या थी? कोई कैंडिडेट था, आपको कोई मशीन चलाना सिखा रहा था, आप टोटल दस कैंडिडेट थे, दस में से दो ने कहा, जैसे उस कैंडिडेट ने मशीन चलाना सिखाया एक बार, तुरंत दो ने कह दिया कि भाई अब तुम दूर हट जाओ, अब इस मशीन को हम चलाकर दिखाएंगे। सात ने बोला या पांच ने बोला कि यार एक बार दोबारा समझा दो, एक बार दोबारा सिखा दो, फिर तो हम इस मशीन को चला के दिखा देंगे। बाकी के जो तीन बचे हुए थे उन्होंने बोला कि यार हमारे तो भेजे में नहीं बैठा, हमारे से तो नहीं चल पाएगी। तो वो जो दो कैंडिडेट थे जिन्होंने हंड्रेड परसेंट पूरे कॉन्फिडेंस के साथ कह दिया कि अब इस मशीन को हम चला सकते हैं, तो उन्होंने क्या कर लिया, उसको बहुत अच्छे से ग्रहण कर लिया। वो जो मशीन चलाने का जो ज्ञान था उसको बहुत अच्छे से ग्रहण कर लिया और अब उनके अंदर करने की इच्छा आ गई, उस मशीन को चलाने की इच्छा आ गई। क्रिया के प्रति जागरूकता, भाई वो जो दो कैंडिडेट थे जिन्होंने तुरंत बोल दिया कि अब इस मशीन को हम चलाएंगे, उनके अंदर क्या आ गई, जागरूकता आ गई। किसको लेकर, उस काम को करने को लेकर। क्रिया पर ध्यान देना, स्वीकार करना आदि अधिगम उपलब्धियां छात्र द्वारा अर्जित की जाती हैं। ठीक है, अनुक्रिया, इसमें प्रतिक्रिया देना, इच्छा व्यक्त करना, उत्तर देना, स्वीकृति देना आदि क्रियाएँ छात्र द्वारा की जाती हैं। इसमें विद्यार्थी प्रेरित होते हुए नवीन ज्ञान को सक्रिय रूप से ग्रहण करता है। अनुक्रिया का मतलब होता है रेस्पॉन्स देना, इसमें फीडबैक देना शामिल होता है, इसमें रेस्पॉन्स देना शामिल होता है, इसमें इच्छा व्यक्त की जाती है। जैसे अभी मैंने एक एग्जाम्पल समझाया था आपको कि एक आदमी आपको मशीन चलाना सिखा रहा है, दस कैंडिडेट हो, मशीन चलाना सिखाया, दो ने कहा कि अब इस मशीन को हम तुरंत चला देंगे, तो उन दो ने क्या दिया, पॉजिटिव फीडबैक दिया, पॉजिटिव रेस्पॉन्स दिया कि हम इस मशीन को चला देंगे। पाँच ने कंफ्यूज करने वाला दिया, चला भी देंगे नहीं भी चला देंगे, लेकिन उन्होंने भी रेस्पॉन्स दिया। और जो तीन थे उन्होंने साफ कह दिया कि भाई हमारे से नहीं चलेगी, उन्होंने भी रेस्पॉन्स दे दिया। ठीक है, तो ये क्या थी, रेस्पॉन्स देना था। दो ने कहा कि हम इसको अब भी चला देंगे, तो उन दोनों ने क्या कर दी, अपनी इच्छा व्यक्त कर दी। तीन ने बिल्कुल मना कर दिया हमसे नहीं चलेगी, कुछ भी करो, उन्होंने भी अपनी इच्छा व्यक्त कर दी, उत्तर दे दिया कि भाई हमसे चलेगी, हमसे नहीं चलेगी। ठीक है, स्वीकृति दे दिया उन्होंने कि भाई डन कर दो, ये तरीका हमें समझ में आ गया। जैसे मैं पूछता हूँ ना क्लास कंप्लीट हो, जैसे अभी मैं पूछा आपको कि बताओ समझ में आया कि नहीं आया, आपने कहा कि सर, सर बहुत गजब तरीके से समझ में आ गया, आगे बढ़ो आप, तो आपने क्या किया, स्वीकृति दे दिया और मैं आगे बढ़ गया। आपने बोला कि सर नहीं समझ में आया, एक बार दोबारा से समझाओ, मैं दोबारा से समझा दिया, तो आपने क्या दिया, फीडबैक दिया। आपने क्या दिया, रेस्पॉन्स दिया। आपने अपनी इच्छा बताई कि सर दोबारा समझाओ, सर आगे पढ़ाओ, ठीक है, आपने उत्तर दिया, आपने स्वीकृति दे दी कि सर अब आगे बढ़ो आप। इसमें विद्यार्थी प्रेरित होते हुए नवीन ज्ञान को सक्रिय रूप से ग्रहण करता है। उसके बाद हम अनुमूल्यन, अनुमूल्यन के बारे में पढ़ते हैं। इसके अंतर्गत मूल्यों को स्वीकारना, मूल्यों को वरीयता देना, मूल्यों को वचनबद्धता आदि अधिगम उपलब्धियाँ छात्र अर्जित करता है। तो अनुमूल्यन, इसके अंतर्गत मूल्यों को स्वीकारना, मूल्यों को वरीयता देना। मूल्यों को वरीयता देने का मतलब है कि कौन सा सबसे ज़्यादा सही है, कौन सा उससे कम सही है, कौन सा उससे कम सही है, कौन सा सबसे ज़्यादा खराब है। यह होता है वरीयता देना। मूल्यों को वचनबद्धता करना, मूल्यों को फिक्स करना कि ये बिल्कुल ठीक है, ये बिल्कुल खराब है, आदि अधिगम उपलब्धियाँ छात्र अर्जित करता है। ठीक है, तो अनुमूल्यन में मूल्यों को स्वीकार करना, मूल्यों को वरीयता देना, मूल्यों को वचनबद्धता करना आदि अधिगम उपलब्धियाँ छात्र द्वारा अर्जित की जाती हैं। जो हम सीख रहे हैं उसका क्या महत्व होता है वो अनुमूल्यन के अंदर ही शामिल किया जाता है कि भाई जो भी हम सीख रहे हैं उसका क्या महत्व है, वो कहाँ काम आएगा। उसके बाद होता है विचारना या प्रत्येकरण करना, एनालिसिस करना। इसमें विचार किया जाता है कि कौन से मूल्य को धारण किया जाए।
तो विचारना या प्रतिकरण में विचार किया जाता है कि कौन से मूल्य को स्वीकार किया जाए। उसके बाद होता है व्यवस्था या संगठन। इसके अंतर्गत छात्र मूल्यों की अवधारणा, व्यवस्था करना, निश्चित करना आदि अधिगम उपलब्धियाँ अर्जित करता है। तो व्यवस्था या संगठन, इसके अंतर्गत छात्र है जो मूल्यों की अवधारणा, मूल्यों को व्यवस्थित करना, मूल्यों को निश्चित करना अधिगम आदि अधिगम उपलब्धियों को अर्जित करता है। ठीक है, तो व्यवस्था या संगठन में क्या होता है प्यारे साथियों, इसके अंतर्गत छात्र मूल्यों की अवधारणा, व्यवस्था करना, निश्चित करना आदि को शामिल करता है। उसके बाद होता है मूल्य समूह का विशेषीकरण करना। इसके अंतर्गत छात्र मूल्यों का आत्मसात करता है, मूल्यों का विशिष्टीकरण करता है, मूल्य प्रदर्शित करता है, मूल्यों को दोहराता है। ठीक है, तो मूल्य समूह का विशेषीकरण में क्या करता है, इसके अंदर छात्र मूल्यों को आत्मसात करता है, मूल्यों को ग्रहण करता है, मूल्यों को अपने जीवन में उतारता है, मूल्यों का विशिष्टीकरण करता है, मूल्यों को प्रदर्शित करता है, मूल्यों को रिपीट करता है। और यदि हम इसका भी निम्न से उच्च क्रम की ओर देखें तो मेरे प्यारे साथियों जो भावात्मक पक्ष है इसमें सबसे निम्न क्रम पर आएगा ग्रहण करना, उससे उच्च क्रम पर आएगा अनुक्रिया करना, उससे ऊपर के क्रम पर आएगा अनुमूलन करना, उससे ऊपर के क्रम पर आएगा विचारना या प्रतिकरण करना, इससे ऊपर के पक्ष पर आएगा व्यवस्था या संगठन, और सबसे ऊपर के क्रम पर आएगा मूल्य समूह का विशेषीकरण करना। ठीक है, तो ये क्रम आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। उसके बाद में हम बात करते हैं क्रियात्मक पक्ष। इस पक्ष का संबंध शारीरिक क्रियाओं के प्रशिक्षण व कौशल के विकास से संबंधित होता है। ठीक है, जो क्रियात्मक पक्ष होता है इसका संबंध किससे होता है, शारीरिक क्रियाओं के प्रशिक्षण से होता है। प्रशिक्षण का मतलब होता है ट्रेनिंग देना। ठीक है, तो जो क्रियात्मक पक्ष होता है इसका संबंध शारीरिक क्रियाओं के प्रशिक्षण से व कौशल के विकास से होता है। इंद्रियों के समन्वय से विभिन्न क्रियाओं में कुशलता प्राप्त करना इस पक्ष का मुख्य उद्देश्य होता है। तो जो क्रियात्मक पक्ष होता है इसका सबसे बड़ा उद्देश्य होता है इंद्रियों के समन्वय से, इंद्रियों के सहायता से विभिन्न क्रियाओं में कुशलता प्राप्त करना इस पक्ष का सबसे बड़ा उद्देश्य होता है। अब इसमें हम सबसे पहले बात करते हैं प्रत्यक्षीकरण के बारे में। इसके अंतर्गत किसी वस्तु को वर्णात्मक स्तर तथा व्याख्यात्मक स्तर पर अर्थ देना ही अधिगम उपलब्धि है। ठीक है, तो प्रत्यक्षीकरण में क्या होता है प्यारे साथियों, इसके अंतर्गत किसी वस्तु को वर्णात्मक स्तर तथा व्याख्यात्मक स्तर पर अर्थ देना ही अधिगम उपलब्धि है। उसके बाद हम विन्यास के बारे में बात करते हैं प्यारे साथियों। इसमें मानसिक, शारीरिक तथा संवेगात्मक पक्षों का आपसी सहयोग आवश्यक होता है। जो विन्यास होता है इसमें मानसिक, शारीरिक तथा संवेगात्मक पक्षों का आपसी सहयोग आवश्यक होता है। इन पक्षों का समायोजन विशिष्ट प्रकार के विन्यास को जन्म देता है। ठीक है, और इसका सबसे अच्छा उदाहरण है प्रारूप तैयार करना।
उसके बाद होता है निर्दिष्ट अनुक्रिया। यह क्रियात्मक कौशल के विकास का प्रथम चरण होता है। जो निर्दिष्ट अनुक्रिया होती है यह क्रियात्मक कौशल के विकास का पहला चरण होता है। इस क्रिया के अंतर्गत विद्यार्थी को भारी निर्देशन या मार्गदर्शन दिया जाता है। तो जो निर्दिष्ट अनुक्रिया है इसके अंतर्गत विद्यार्थी को भारी निर्देशन या मार्गदर्शन दिया जाता है। इसके अंतर्गत छात्र से जटिल कौशलों पर बल देने वाली क्रियाएं करवाई जाती हैं। उसके बाद आता है प्यारे साथियों कार्य प्रणाली। संभावित अनुक्रियाओं का संग्रह ही क्रिया प्रणाली कहलाती है। जो संभावित अनुक्रियाएं हैं उनका जो संग्रह है वो ही कार्य प्रणाली कहलाता है। तो कार्य प्रणाली क्या होता है? संभावित अनुक्रियाओं का जो संग्रह है उसे हम क्रिया प्रणाली कहते हैं। और लास्ट में आता है प्यारे साथियों जटिल बाह्य अनुक्रिया। इसमें वो समस्त योग्यताएं शामिल होती है जिनकी सहायता से किसी कठिन से कठिन कार्य को संपन्न कर सकते हैं। तो जटिल बाह्य अनुक्रिया के अंदर हम उन समस्त योग्यताओं को शामिल करते हैं जिन योग्यताओं की सहायता के द्वारा हम एक बहुत ही कठिन से कठिन कार्यों को बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। तो यह था ओवरऑल मेरे प्यारे साथियों ब्लूम के द्वारा शिक्षण के उद्देश्यों का वर्गीकरण। यह आपको कितना समझ में आया, आपको ये क्लास कैसी लगी, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। और आपने अभी तक यदि हमारा पेड बैच नहीं लिया तो ये मेरे कॉन्टैक्ट नंबर है जिसके थ्रू आप हमारा पेड बैच ले सकते हैं, जो बिल्कुल न्यू अपडेट फिलहाल के पेपर पैटर्न और पेपर लेवल के अकॉर्डिंग चल रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे साथियों, फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में।